रोटर होता है। तो पहले ये वाला जो हिस्सा है ये हमारा मोटर है, इलेक्ट्रिकल मोटर। इसमें इस साइड क्या है, ये इसकी ऊपर की केसिंग है, अंदर इसका इलेक्ट्रिक वो फैन होता है और यहाँ पे इसका अंदर जो है यहाँ पे इसका स्टार्टर होता है, जिसको हम वाइंडिंग भी बोलते हैं, कॉपर की वाइंडिंग होती है वो। तो ये पूरा इलेक्ट्रिकल मोटर है। इलेक्ट्रिकल मोटर का बेसिक मोटो क्या होता है, इसका काम क्या होता है, ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को mechanical एनर्जी में कन्वर्ट करता है। उसके बाद ये रोटेट करता है ये pump को। ये pump की ऊपर से इसकी केसिंग है और अंदर से जो है यहाँ पे जो उसके अंदर है वो impeller होता है, जो पानी को यहाँ से सक करता है और यहाँ से फिर ये सक्शन पोर्ट है और ये हमारा डिस्चार्ज पोर्ट है। तो पानी यहाँ से सक होता है और यहाँ से डिस्चार्ज होता है। तो ये इसका काम होता है। बीच में यहाँ पे हमारा कपलर होता है, शाफ्ट होता है, यहाँ पे जो है हमारा रोटर है।